नमस्कार, CNEWS BHARAT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। वक्त हो चुका है अलीगढ़ बुलेटिन का। अलीगढ़ बुलेटिन में बात करेंगे थाना सिविल लाइन इलाके के मैरिस रोड पर एक अपार्टमेंट में लगे AC के चलते हुए आउटडोर में अचानक भीषण आग लग गई। देखते ही देखते आग ने विकराल रूप ले लिया और AC का आउटडोर पूरी तरीके से जल कर राख हो गया। इस दौरान आग लगती देख अपार्टमेंट में भगदड़ मच गई और जैसे तैसे आग पर काबू पाया गया है। हालांकि आउटडोर पूरी तरीके से जल कर राख हो चुका है। वहीं आपको बता दें कि अलीगढ़ में भीषण गर्मी पड़ रही है और पारा पैंतालीस के पार जा चुका है। भीषण गर्मी में अपार्टमेंट के कमरे में AC चल रहा था और इस दौरान गर्मी में चलते AC के आउटडोर में अचानक भीषण आग लग गई। फिलहाल जैसे तैसे आग पर काबू पा लिया गया है, तो वहीं दूसरी ओर एक बड़ा हादसा होने से भी टल गया। अलीगढ़ से सी न्यूज संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के assistant professor doctor Nazneen Naz ने आज अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के मौके पर पत्रकारों से बात की। इस दौरान उन्होंने बताया कि आज के दिन को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में हुई, क्योंकि जैविक विविधता पर कन्वेंशन अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की बढ़ती प्रतिबद्धता से प्रेरित था। वो जैविक विविधता के संरक्षण, इसके घटकों के सतत उपयोग और अनुवांशिक विविधता के उपयोग से प्राप्त लाभों के उचित और संतुलित बंटवारे की दिशा में एक मूल्यवान कदम था। आगे उन्होंने जानकारी देते हुए क्या कुछ बताया, आप भी सुनिए।
बाईस मई का बहुत इम्पोर्टेंट है। ये इंटरनेशनल डे के रूप में मनाया जाता है क्योंकि आज के दिन हम बायोडायवर्सिटी, नेचर और नेचुरल रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करने का एक संकल्प लें। देखिए, अभी तक एक पॉइंट दो मिलियन स्पीशीज ऐसी हैं जो वेल रिपोर्टेड हैं, जिसमें से आई U C N ने जो रिसर्च किया, स्टेटस किया, उसमें चवालीस हज़ार स्पीशीज़ अभी थ्रेटेंड हैं, जिनका फ्यूचर ख़तरे में है। और ये वो स्पीशीज़ हैं कि अगर विलुप्त हो जाती हैं तो जाहिर बात है कहीं ना कहीं इकोसिस्टम हमारा अफेक्ट होगा और इन्हीं स्पीशीज़ की वजह से, जीव जंतु और पौधों की वजह से हमारा जीवन चलता है। अगर यही चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी तो कल हमारा जीवन भी ख़तरे में पड़ जाएगा। इसी चीज़ को मैंने लेकर मैंने अलीगढ़ में भी सर्वे किया है, जहां पर मैंने अभी तक एक सौ पैंसठ स्पीशीज़ जो है वो बर्ड्स की आइडेंटिफाई की हैं और रिकॉर्ड की हैं, जिसमें मोर, कोयल, बारबेट बहुत कॉमन स्पीशीज़ है कैंपस। मैमल्स की तेरह स्पीशीज़ देखी हैं, जिसमें नेवला बहुत कॉमन है और रैट स्नेक जिसको धामन भी कहते हैं कॉमन लैंग्वेज में, और wolf snake A M U campus की बहुत कॉमन स्पीशीज़ है। हम इस मिशन को आगे बढ़ा रहे हैं जिसमें हम जागरूकता करेंगे और लोगों को अवेयर करेंगे कि हमें जैव विविधता को क्यों प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि अगर जैव विविधता है तो मानवता है और मानवता है तो जैव विविधता है। दोनों में एक इंटर रिलेशन है।
अगर एक भी चीज़ ख़त्म होती है तो दूसरी चीज़ का फ्यूचर खतरे में। थ्रेट्स बायोडाइवर्सिटी और नेचर नेचुरल रिसोर्सेज के लिए बढ़ रहे हैं, तो एक बहुत बड़ा ख़तरा हम सब के ऊपर मंडरा रहा है। क्लाइमेट चेंज की बात करें, डिफॉरेस्टेशन है या फिर एलियन स्पीशीज़ की एंट्री है या लैक ऑफ अवेयरनेस है, ये बहुत बड़े ऐसे मुद्दे हैं। अगर इनको कंट्रोल नहीं गया किया गया तो बायोडाइवर्सिटी ख़तरे में है और हमारा जीवन भी ख़तरे में है।
अलीगढ़ से सी न्यूज़ संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। जनपद अलीगढ़ के थाना अतरौली क्षेत्र के अंतर्गत शिवाजी नगर में एक महिला के द्वारा फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली गई। जानकारी के अनुसार मृतक सीमा का विवाह तीन वर्ष पूर्व थाना अतरौली क्षेत्र के शिवाजी नगर में कैलाश पुत्र सोरन सिंह के साथ हुआ था, जहां गृह कलेश के चलते बीते इक्कीस मई को फांसी के फंदे पर लटककर अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। वहीं मृतका के पिता ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि मेरी बेटी ने दो दिन पूर्व फोन पर बताया था कि उसका पति बीस हजार रुपए की मांग कर रहा है। पिता ने आरोप लगाया कि मेरी बेटी की हत्या कर दी गई। वहीं घटना की जानकारी सूचना पर थाना प्रभारी निरीक्षक रितेश कुमार ने तत्परता का परिचय देते हुए इलाका पुलिस सहित मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम गृह भेज दिया तथा थाना प्रभारी रितेश कुमार द्वारा अवगत कराया गया कि मृतका पक्ष की ओर से तहरीर प्राप्त होने पर मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है और पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।
कैलाश जी, जो मृतक है ये कौन है?
सीमा है, मेरी पत्नी है।
पत्नी है। तो कैसे आत्महत्या की इन्होंने, क्या हुआ पूरा?
अबे तो सर जी हम तो दिल्ली काम करते आते हैं और मैं तो सुबह आऊँ चार बजे काम से।
हम्म हम्म
मैंने सवेरे प्यार से बात करी है, इन्होंने मुझसे प्यार से बात करी, पत्नी ने नहीं कल सुबह।
हम्म आज सुबह, कल सुबह।
हाँ तो बुखार बुखार आएगा होगा, मैंने दवा ले लेना और लड़की दवा ले आना।
हम्म हम्म
ये बोल कि मैं दवा ले आऊँगा, मैं थोड़ी दिन ठहर दूँ और तुम काम करो आराम से।
हम्म हम्म फिर क्या हुआ उसके बाद?
हमें चार चार बजे खबर मिली थी।
आप फिर आप क्या मतलब उनसे बात करके घर से चले गए थे क्या?
मैं तो मैं दिल्ली से बात कर रहा था ना।
अच्छा, दिल्ली से फ़ोन पे बात करी आपने, दवा दारू ले लो। तो ऐसा क्या कारण रहा कि उन्होंने फांसी लगानी पड़ी?
अब मैं तो हमको मालूम नहीं है,
पता नहीं। कोई घर में क्लेश थी क्या?
नहीं तो
कोई क्लेश नहीं थी। परिजनों को क्या कहना है उनके लड़की पक्ष के?
पापा।
आप अपना नाम बताइए।
राम गोपाल,
रामगोपाल जी कहाँ रहते हैं?
नगला
नगला ईट। थाना कौन सा लगेगा आपका?
हाथरस जंक्शन।
हाथरस। ये जो मृतक है कौन है?
मेरी बेटी है सीमा।
बेटी। क्या नाम है इनका? कैसे इनकी मृत्यु हो गई? इन्होंने फांसी क्यों लगाई?
हम पे ऐसा हो गया, फोन करो इन्हें परसों हमारी बेटी ने कि ये पैसे मांग रहे हैं, तो हाँ बीस हज़ार मांग रहे।
हम्म हम्म ससुराली। कितने?
मैंने कि बेटी हम पे तो वह है ना पाँच हज़ार है, तो पाँच हज़ार मैंने पहले डाल दे, फिर ये फिर मांग रहे, तो मैंने कहा भाई हम पे तो है ना, धान फान है जाएंगे तो बेच के मैं दे दूँगा।
हम्म हम्म हम्म
फिर मैंने फिर माँ बोली तो घर मैं घर बेच दूँगी।
हम्म
मैंने कि फिर लड़की थी, मैंने यूँ कह दी कि घर बेटी बेच दूँगा तो बेच रही है।
हम्म क्या नाम है आपका?
शारदा नाम है।
आपके पति का क्या नाम है?
वो तो खत्म है गए।
ये आपकी जो बहू ने मतलब फांसी लगा कर आत्महत्या की है, क्या कारण है? कोई गृह कलेशी?
हाँ कोई बात ना बेटा, मैं तो जगह गैलरी में खड़ी बाहर, कछु बात ना होती
किस समय की घटना है ये?
है, किसी पता
किस समय की घटना है? क्या बजे की घटना है ये?
है। इतने तीन बजे सी बात है, हम सब बाहर खड़े गैलरी में जो लकड़ी से आई है जी।
कोई पति पत्नी के मध्य कोई विवाद चल रहा था? कोई
हाँ वो जब नहातना बेटा दिल्ली है, बोतल चढ़वाए के गए, पानी खून की कमी है गई सो देखो काजू।
मृतक महिला का पति जो है दिल्ली में था, पीछे उसने फांसी लगा कर आत्महत्या की है।
हाँ हाँ काजू मुनक्का लेके धर गए, जगह दूध से खा ले करियो से। मेरा बेटा वहाँ चला वो बजरी को काम करता।
अलीगढ़ से सी न्यूज संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। अलीगढ़ में पुलिस और बदमाशों की मुठभेड़ हुई, जिसमें एक बदमाश घायल हो गया और दूसरा फरार हो गया। क्षेत्राधिकारी प्रथम ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि थाना सासनी गेट क्षेत्र में गश्त के दौरान दो संदिग्ध व्यक्ति के नजर आने पर पुलिस ने रोकने की कोशिश की तो वो जवाबी फायरिंग करने लगे, जिसमें एक व्यक्ति गोली लगने से घायल हो गया है, जिसका उपचार जिला मलखान सिंह अस्पताल में चल रहा है और वहीं एक बदमाश भागने में सफल रहा है, उसको भी जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। घायल बदमाश के बारे में जानकारी की गई तो ये व्यक्ति गैंगस्टर एक्ट में वांछित चल रहा था, जिस पर पहले भी काफी मुकदमे दर्ज हैं, जिसका नाम मुजाहिद उर्फ खुर्रम बताया जा रहा है। ये जिला बदायूं का रहने वाला है।
थाना सासनी गेट द्वारा रात्रि चेकिंग के दौरान दो संदिग्ध व्यक्ति उन्हें लगे, जिनका उनके द्वारा पीछा किया गया और उन दोनों व्यक्तियों द्वारा फायरिंग की गई। जवाबी फायरिंग में एक व्यक्ति को घायल हुआ है और जिसे उपचार हेतु अभी मलखान सिंह हॉस्पिटल ले आया गया है। और घायल व्यक्ति के बारे में ज्ञात करने पर पता चला कि ये गैंगस्टर में वांछित अभियुक्त है। इसके बारे में अन्य इसका आपराधिक इतिहास और अन्य चीज़ों के बारे में जानकारी की जा रही है। अन्य आवश्यक विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जा रही है।
क्या नाम है सर इसका, क्या जानकारी?
इसका मुजाहिद उर्फ खुर्रम नाम है। ये जिला बदायूं का रहने वाला है और इसके द्वारा दो हज़ार तेईस में एक बिजली के अकाउंटेंट से लूट की गई थी थाना सासनी गेट क्षेत्र में।
अलीगढ़ से सी न्यूज संवाददाता संजीव शर्मा की रिपोर्ट। फिलहाल अलीगढ़ बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।